कि यह ब्यूपॉइंट के सांसा सोसाइट पॉइंट भी लग रहा है क्योंकि यह नो फ्लाइंग जोन में आ रहा है तो यहां पर ड्रोन भी एक रहा हुड़ाना शक्राइब ब्लू ब्लू वाटर तो नाम तो काफी ज्यादा सुना था और आने का प्लाइन भी काफी दिनों से था बट कोई स्यूडियो निवन रहा था स्कूली सो आज मैं हूं रापूर का ब्लू वाटर यह खास एक तरीका जील है जो जिसे ब्लू वाटर के नाम से जाना जाता है ब्लू वाटर के बगल में और देखता हूं कैसा सीने करके अभी तक तो मैं देखा भी नहीं जस्ट बाइट साइड में खड़ा करके ब्लू की स्टार्ट किया हूं चले आप लोग दिखाता हूं यह रहा ब्लू वाटर अगर को काफी लोग यहां पर आयोए हैं देख सकते हैं यहां से स्टार्ट होकर वहां कोने से लेकर उधर गया हुआ है चलो कोने तक भी चलते हैं तो यहां पर काफी लोग आया हुए हैं देख सकते हूं पोटो सुट वेगर भी हो रहा है है कि चलते हैं अब कुछ शाइट में चलते हैं चली क्या है देखते हैं और यहां डास्ता आगे चलता है मैं एक्चुली इस तरफ जाया हूं सो जिस डिस्टिनेशन में रता हूं वहां सी 18 किलिमेटर पड़ा तो मैं इसका लोकेशन में अधर नॉर्मली लोग आए हुए हैं एकसर यहां पर लोग घुमने आते ही रहते हैं तो चली वहां चलते हैं चलो यहां से लाग रहा है बुरी वाटर का फुल रिविव्यू और दोस्तों बगल में है यह एरपोर्ट है यहां पर देखे तो फ्लाइट ऊड़ रहा है उड बगल में है एयरपोर्ट यह देख से तो फ्लाइट उतर रहे नीचे तुछ देख से तो पहिजा नीचे हो गया और यह बगल में है एयरपोर्ट चलो नीचे आ गया ठीक है तो यहां से पुरा व्यू आ रहा है बलू वाटर चलो पास चलते हैं है सो जिसली इसका नाम है बलू वाटर विद्धा पुरा पानी तुला है बहुत साफ है तो कलिए नीचे का पुरा पतधर दीख रहा है और तोने में हमक्ते फाली कि पत्थर नहीं है बस चेस् unstoppable दीख है और यह रह काफी डेंजर जग लगता यार सोसाइट पॉइंट ताप का दोस्तों ये व्यूपॉइंट के साथ सोसाइट पॉइंट भी लग रहा है ऐसा लग रहा है कि यहां पर कोई सोसाइट वगर करने आता है तो बचे गई नहीं रहा है चली यहां से ड्रोन पोटेज लेते हैं और देखते हैं यहां का पुरा उपर से वीव कैसे आता है सो काफी सो लेते हैं तो इहां पर काफी लोग अपने अपने गर्फ्रेंड के साथ भूमने वेगर आए हैं थोड़ा टाइम स्पेंट करने के लिए अच्छी जगाई जो काफी लोग यहां पर आया हुए हैं तो आई होब ड्रोन से उनलों को डिश्ट आपना हो फिर यह अपनलग तोड़ाएंगे ही ना ठीक है तो दोस्तो मैंने ड्रोन वापस से बैग में डाल दिया क्यार यहां पर नो फ्लाइंग जोन एरिया है यहां पर ड्रोन फ्लाइंग नहीं कर रहा है सो बदाया ना जजबगर में एरपोर्ट है वो सामने वाला एरपोर्ट है इसलिए यहां पर फ्लाइट सोरी ड्रोन उड़ी नहीं रहा है नो फ्लाइंग जोन बता रहा है स्वरी दोस्तों इस एरिये का ड्रोन फोटेज नहीं ले सकते क्योंकि यह नो फ्लाइंग जोन में आ रहा है तो यहां पर ड्रोन वेगरा उड़ाना शक्त मना है सो ऐसा कुछ नहीं करेंगे जिससे किसी को प्रॉब्लम हो और एक बात दोस्तों यहां पर देख सकते हो काफी चीज यहां पर खा कर जहें फेक दे रहे हैं ड्रिंक वेगराई तो सी सो प्लीस ऐसा बिल्कुल मत करना क्योंकि आ रहां पर काहीं लोग घुमने वेगराते रहते हैं तो प्लीस थोड़ा स्वक्षता बनाए रखो क्योंकि यहां पर देख से प्रुजगा जगा पॉलिथीन डिस्पोजर पानी फोजी सा फिका हुआ है तो अब मजे लोग बुलू वाटर की यहां से लेकर बताया हैं तो यह एल्शेप में है प्र लेकर वहां से वहां तक करके और काफी लोग यहां पर घूमने वेगर आते रहते हैं इस तरह कि ए सारे कड़े करकेट को इस तरह कर से फेक दीए तो प्लीस ऐसा कुछ मत किया करो कि बच्चे लोग भी आते रहते हैं ति क्या सरपड़े का उन लोगों के ट्रिंग वेगर देखें अपर दारू आरू का वो स्वाइसा प्लीज बिल्कूल मत किया करूं कि काफी बेहतरीन फ्यू आ रहा है तो ब्लू वाटर स्वाइस श्युक्त चलते हैं काफी प्यारा सा वीओ यहां से पूरा मेरे पीछे देख सकते हैं पूरा बुरू ब्लू वाटर है काफी बेहतरीन व्यूपॉइंट कि यहां थोड़ा सांत इरिया है इसलिए मैं माइक तो लगाया नहीं कि सांत इलाका है तो उत्तर ज़्यादा आवाज का प्रब्लम नहीं होगा तो काफी प्यारा सा लोकेटाने जी वाला बस साफा साफाई का ध्यान रखो दोस्तों और उस साइट है जंगल वेगरा तो उस साइड में तो वहां से गेट है बाता नहीं हो कोई जाते होंगे कि कि अबन में कोई आदमी जाती नहीं देखा तो मैं नहीं गया है वहां से तो काफी प्यारा सा ब्लेस बुल वाटर थोड़े दिर बैठते हैं फिर यहां से जाएंगे तो दोस्तों यहां पर काफी बड़े-बड़े मचलिया इसमें जैसे मैंने पत्थार मारा ना तो जो मचलिया हैं वो लोग आना स्टार्ट हो इतना तो बड़ा मच्छी दिखा मेरे को तो सु चलिए दोस्तों अब थोड़ा वहां चलते हैं हांके बढ़ते हैं यहां से थोड़ा वहां पर देखते हैं कैसे नहीं कि वहां पर काफी लोग आए हुए हैं तो चलिए वहां चलते हैं वापस से जहां से स्टार्ट किये थे सो दोस्तों यहां से ब्लू वाटर कुछ इस तरीके से है बट इधा सुर्य का लाइट पर रिचले काला काला दीख रहा है बट पानी ब्लू ही है ब्लू वाटर देख लिए काफी अच्छा व्यू पॉइंट था रायबूर में तो यह वार विजिट कर सकते हो प्यारा सा प्लेस है बस थ्यान रखने है कुछ भी खाता हुथ फेकना मत तो काफी प्यारा सा है पानी वेगर भी अगर आप नहाते वेगर तो थोड़ा समल की पानी बहुंच जाता ही गह रहा है और कोई आसपास के आदमी से पूच ले ना पानी के बारे में क्योंकि मैं एक फाल अए नहीं से पानी मुद्रा हुँ इँट तो काफी अच्छा प्लेस था अच्छा लागा है यहां पर आ करके सो वीटो करो आहीं पर एंड करते हैं सो वीडियो अच्छा लागा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चलेन है नहीं चनल को सुस्काइब करके झाल झाल झाल